हाय एवरीवन, तो यहाँ पे एक और टॉपिक है जो सेंसर से रिलेटेड है, ठीक है, तो वो हम डिस्कस कर लेते हैं आज इस वीडियो से, विच इज़ कॉल्ड सेंसर्स की एरर। यस, अब देखो यार, सेंसर्स हमने पढ़ा था, हमने क्लासिफिकेशन ऑफ सेंसर्स देख लिए, हमने है ना क्लासिफिकेशन के साथ साथ कैरेक्टरिस्टिक्स भी देख ली सेंसर्स की, एंड वहाँ पे हमने सीख लिया था स्टैटिक एंड डायनेमिक सेंसर्स कैसे हो रहे होते हैं। अब सेंसर्स में एरर भी हो सकती है, बिल्कुल ठीक है। सेंसर्स एट द एंड क्या कर रहा होता है कि यार सेंस ही कर रहा होता है, ठीक है। अब वो सेंस कर रहा होता है एनवायरनमेंट से, एंड हमें क्या दे रहा होता है, इलेक्ट्रिक सिग्नल्स के थ्रू हमें सेंस करके चीज़ें दे रहा होता है। तो मेन इंपॉर्टेंट बात है, सेंसर्स क्या मेजर कर रहा होता है, एनवायरनमेंट से फिजिकल एनर्जी को कन्वर्ट कर रहा होता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर, और कुछ नहीं, ठीक है। तो ये तो मेरे ख्याल से सभी को बात समझ में आ चुकी होगी, बिकॉज आप True Engineer से पढ़ी रहे हो। दूसरी चीज़, सेंसर्स में अब एरर कैसे कैसे हो सकती है। देखो यार, एरर का मतलब है कि इसमें चेंजेस होना। सेंसर्स सेंस कर रहे होते हैं, अब हो सकता है कि यार चेंज पॉसिबली हो जाए, ठीक है। जो भी डेटा होना चाहिए, मान लो पहले एक सेंसर है कोई, है ना, टेम्परेचर सेंसर है फॉर एग्जांपल, तो वो इनपुट लिया, बिल्कुल ठीक है, एंड उसने सेंस किया और हमें एक आउटपुट दे दिया, एंड सपोज आउटपुट आ रहा है, let suppose 50 degree suppose, ठीक है, टेम्परेचर है क्योंकि, ठीक है, तो 50 आ रहा है मेरा आउटपुट। अब एक साल बाद वो मान लो 50 की जगह वो आ गया 45, वही सेम इनपुट में दूसरा आपको आउटपुट मिल जाएगा। तो इससे हमें क्या समझ में आया कि एक तरीके की यहाँ पे भी हमें एरर मिल गई है। हम जब पिछले साल इसको सेंस कर रहे थे सेम इनपुट के अंदर सेम चीज़ों से, तो हमें डिफरेंट आउटपुट मिल रहा था, एंड अब डिफरेंट मिल रहा है। सो इट मीन्स कि यहाँ पे एक एरर है। तो इस टाइप की बहुत सारी एरर्स हो सकती है, एंड इसके अंदर हम आज चार एरर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप एरर के बारे में एक्सप्लेन कर सकते हो। तो sensors error typically refers to inaccuracies, ठीक है, इनएक्यूरेसी और डेरिवेशंस, डेरिवेशन मतलब चेंजेस, ठीक है। तो जो जो इनएक्यूरेसी है, बिल्कुल है ना, एक्यूरेसी नहीं मिल रही है अपने को, भले वो टाइम के साथ हो चाहे डिफरेंट सिनेरियोज में हो, वो सब हम देखेंगे अभी, तो तब समझ में आ जाएगा। In the reading provided by the sensors, तो सेंसर जो हमें रीडिंग दे रहा है, सेंसर्स हमें जो दे रहा है, उसमें सेंस करके हो सकता है कि डेटा में इनएक्यूरेसी आ जाए, डेटा में चेंजेस हो जाए, ठीक है। तो इसे कहेंगे हम सेंसर्स एरर। क्लियर है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं चार टाइप के। First one is your offset error, second is drift, third one is hysteresis error and fourth one is quantization error, ठीक है। तो ये आप चार एरर ज़्यादातर देखोगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं offset error. तो offset error क्या होती है कि मान लो सबसे पहले नॉर्मल सिनेरियो में मान लो मेरे एक सेंसर है, ठीक है, कुछ भी सेंसर हो सकता है, जब मैं उसमें इनपुट दे ही नहीं रहा हूँ, जब मैं उसमें इनपुट दे ही नहीं रहा हूँ तो मेरे को आउटपुट मिलना ही नहीं चाहिए, ठीक है। या फिर जब मैं उसमें ज़ीरो इनपुट दे रहा हूँ तो मेरे को आउटपुट भी ज़ीरो मिलना चाहिए, बट किसी सिनेरियो पे आउटपुट मुझे ज़ीरो की जगह कुछ और मिल रहा है, सो इट मीन्स कि मेरे को एक एरर मिल रही है। एंड इस टाइप की जब एरर मिल जाए तो इससे हम कहेंगे offset error, ठीक है। offset error में हमें यही मिलता है, जब भी हम कुछ भी सेंस नहीं कर रहे होते हैं तब हमें आउटपुट मिल जाता है, या फिर हम ज़ीरो इनपुट दे रहे होते हैं तब ज़ीरो इनपुट सिग्नल या फिर नो इनपुट सिग्नल दे रहे होते हैं, तब हमें एक आउटपुट जनरेट होता हुआ मिल जाता है। So this is your offset error. तो इसके बारे में लिखा गया this error when the sensors output does not start at zero, ठीक है, क्लियर है बात। तो हमें आउटपुट सेंसर्स क्या दे रहा होता है, ज़ीरो से ज़्यादा दे रहा होता है। When the input is zero, जब मेरा इनपुट ज़ीरो होता है तब मेरे को आउटपुट मिल रहा होता है। तो ये पॉसिबल हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। या फिर आप दूसरे सिंपल वर्ड्स में जो मैंने आपको बताया, जब भी हम कोई इनपुट ही नहीं दे रहे हैं तो हमें आउटपुट कैसे मिल जाएगा, या फिर हमें सेंसर्स किस तरीके से सेंस करके देगा, नहीं दे सकता, है ना। तो उसी को offset error कहते हैं। So in other words, even when there is no input signal, जब हम कुछ सिग्नल ही नहीं दे रहे हैं इनपुट में, तो सेंसर्स हमें कैसे दे सकता है नॉन जीरो रीडिंग, कैसे हमें वैल्यू दे सकता है, ठीक है। तो एकदम एरर ही होने वाली है एंड इस एरर को कहेंगे हम offset error, ठीक है। अब ये offset error बहुत तरीके से हो सकती है, एनवायरनमेंट चेंज होने से, इम्परफेक्शन से, तो इसके बारे में लिखा गया। नेक्स्ट जो एरर है which is called drift. Drift मतलब चेंज। अब मान लो ये मेरा सेंसर है, है ना, कोई सा भी सेंसर हो सकता है, टेम्परेचर वगैरह जो भी सेंसर है, ठीक है। तो सेंसर है, इनपुट डेटा है, उसको सेंस करेगा, यस। तो drift क्या बोल रहा होता है कि पहले जो भी इनपुट है उसमें सेंस किया, उसमें उसने आउटपुट प्रोड्यूस करके दे दिया, लेट सपोज फिफ्टी, ठीक है। अब वो नेक्स्ट टाइम पे या फिर आफ्टर सम टाइम मैंने एक दो महीने या पाँच छः महीने या एक साल बाद चेक किया तो वो फोर्टी फाइव दिन लग गया। तो इसका मतलब है सेम इनपुट पे मेरे को डिफरेंट आउटपुट वैल्यूज मिलने लग गई हैं। So drift refers to the gradual change, ठीक है, ये बात समझ में आ रही है, yes. So drift refers to the gradual change in the sensors output over the time. Over time means after some times, और you can say एक साल पाँच छः महीने के बाद या कुछ टाइम बाद हमें देखने को मिल जाती है। Even when the input remain constant, जब मेरा इनपुट सेम रहता है बट हमको आउटपुट यार कुछ कम मिल सकता है, कुछ ज़्यादा मिल सकता है। तो आप ये समझो, जब मैं कांस्टेंट सेम डेटा दे रहा हूँ इनपुट में तो मुझे आउटपुट में डिफरेंट डेटा कैसे मिल रहा है। तो ये भी एक तरीके का क्या है, चेंज है, ये भी एक तरीके का क्या है, एरर है। सो you can say ये कैसे हो सकता है, बिल्कुल भाई टेम्परेचर की वजह से हो सकता है, मैकेनिकल स्ट्रेस वगैरह के हो सकता है, एंड डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियोज में भी ये चेंजेस हो सकते हैं। So this is your drift error. Next error है विच इज कॉल्ड हिस्टेरेसिस। अब हिस्टेरेसिस एरर किस तरीके से हो रही होती है वो समझते हैं। तो सपोज मेरे पास इनपुट है एंड सेंसर है, तो वो क्या करेगा, सेंस करके हमको आउटपुट प्रोड्यूस करेगा। अब वो नेक्स्ट टाइम जब भी सेंस करके हमें दूसरा आउटपुट दे रहा होगा डिफरेंट सिनेरियोज में, डिफरेंट इनपुट्स में, तो वो प्रीवियस का भी इनपुट यूज़ कर रहा होगा, ठीक है। तो हिस्टेरेसिस में ऐसा हो रहा होता है, ठीक है। तो हिस्टेरेसिस क्या है, तो hysteresis is a phenomena where the output of the sensor depends not only the current input but वो किस पे डिपेंड कर रहा होता है, करंट इनपुट में तो कर ही रहा होता है, बट प्रीवियस वाले इनपुट में भी डिपेंड कर रहा होता है, है ना। तो सपोज दो सिनेरियो हैं, तो अगर ये डिफरेंट इनपुट है उसके लिए उसका आउटपुट मिल गया, एंड अगर मैं बोलूँ वही सेंसर है मेरा, तो उसका हो सकता है जो आउटपुट है वो पिछले वाले इनपुट से भी और सेम करंट इनपुट से भी क्या हो, उस पर डिपेंड कर रहा हो। तो दिस इज़ योर हिस्टेरिसिस, ठीक है, मतलब हिस्ट्री पे बात कर दिया। हिस्टेरिसिस को समझने के लिए आप समझ सकते हो कि हिस्ट्री मतलब पीछे की तरफ बात कर, पीछे मतलब पिछला इनपुट भी वो देख रहा है। So hysteresis is a phenomena where the output of the sensor depends not only the current input, सिर्फ करंट इनपुट पे ही डिपेंड नहीं करेगा, साथ ही साथ किस पे करेगा वो, हिस्ट्री पे भी करेगा, और you can say past input में भी डिपेंड करेगा। क्लियर है? इसको दूसरे वर्ड्स में क्या लिखा था, output values lags behind the change in the input value. Simple लग रहा है, yes. So this can occur in the sensor with the physical environment that exhibit the inertia और मेमोरी एफर्ट्स। तो उस सिनेरियो में हिस्टेरिसिस हो सकती है। नेक्स्ट जो चीज़ है which is called quantization error, and quantization error क्या होता है उसको समझते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने जब यहाँ पे टाइप्स या फिर यू कैन से क्लासिफिकेशंस पढ़े थे सेंसर्स के, नॉट टाइप्स, तो क्लासिफिकेशन हम पढ़ रहे थे तो हमने देखा था यार एक्टिव सेंसर पैसिव सेंसर होता है, एनालॉग और डिजिटल सेंसर होता है, स्केलर और वेक्टर सेंसर होता है। तो क्वांटाइजेशन एरर किस में आ रही होती है, एनालॉग से डिजिटल में, ठीक है। तो हमने वहाँ पे जब क्लासिफिकेशन पढ़े थे तो एनालॉग सेंसर पढ़ा था एंड डिजिटल पढ़ा था। तो अब यहाँ पे क्या है, जो भी चीज़ मेरे पास पड़ी हुई है एनालॉग में एंड इसको मैं चेंज कर रहा हूँ डिजिटल में, उस टाइम पे जो मेरे को एरर या डिफरेंट सिनेरियोज देखने को मिल सकते हैं तो वो कहलाता है क्वांटाइजेशन एरर, ठीक है। अब ये कैसे हो रहा होता है भैया, देखो यार एनालॉग क्या एक कंटिन्यूस ग्राफ है। अगर आप लोग वीडियो देखोगे True Engineer का तो मैंने आपको ग्राफ फेज में भी उसको रिप्रेजेंट किया था। तो एनालॉग क्या है, कंटिन्यूस ग्राफ है, मतलब ब्रेक नहीं होगा। बट डिजिटल में क्या है, या तो जीरो होगा या तो वन होगा, ठीक है। उस तरीके से सिग्नल्स समझ ही गए होंगे। तो अगर एनालॉग को डिजिटल में करना है तो उस सिनेरियो में क्या हो सकता है, चेंजेस हो सकते हैं, एंड उसी चेंजेस में आप समझो कि एक एरर मेरे को मिल सकती है, तो हो सकता है आउटपुट चेंज हो जाए, ठीक है। So you can say quantization error हो। तो quantization error arises from the finite resolution of the sensor output. It occur when the sensor analog output, जो मेरा सेंसर का एनालॉग का आउटपुट है उसको मैं कन्वर्ट कर रहा हूँ डिजिटल फॉर्मेट में, तो हो सकता है कि डिफरेंसेस देखने को मिल जाए। एंड अगर वो डिफरेंसेस आ रहे हैं तो इसका मतलब है क्वांटाइजेशन एरर है, ठीक है। So the difference between the actual analog value and the nearest digital representation introduce the quantization error. This error is inherent in digital sensors and can be reduced by increasing the resolution of the analog to digital conversion, ठीक है, और यू कैन से कन्वर्टर। सो इस तरीके की एरर क्वांटाइजेशन एरर कहलाती है। तो मेरे ख्याल से मैंने आपको एक डिटेल वीडियो बता दिया सेंसर्स एरर के बारे में एंड सभी को समझ में आ गया। सो यार आज के लिए इतना रखते हैं, फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।